देखिए साहब, इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे यूपी Polytechnic Entrance Examination 2020 के स्टूडेंट्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स के part-13 के बारे में, यानी कि part-13 के बारे में। इससे पहले हमने आपके लिए ऑलरेडी 12 पार्ट अपलोड कर दिया है, तो अगर आपने उन सभी पार्ट्स को नहीं देखा है तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप सभी पार्ट्स को बेहद आसानी से देख सकते हैं। इससे पहले हम इस वीडियो को शुरू करें, आप देख रहे हैं हमारा चैनल Pandey ji Technical, मैं हूं आपका दोस्त रोशन पांडे। आइए अपने इस वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए साहब, इस क्वेश्चन को आप ध्यान से देखिए, ये क्वेश्चन छोटा ही है बट आपके एंट्रेंस एग्जामिनेशन में पूछा जा चुका है एंड इससे रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण बातें मैं बताऊंगा जिससे भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं एंड बन चुके हैं आपके एंट्रेंस एग्जामिनेशन में। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन आपका ये कह रहा है कि किसी पिंड पर 6 न्यूटन का बल लगाने पर वह 2 मीटर दूरी तय करता है, किए गए कार्य का मान होगा। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। अगर आपको वर्क और फोर्स में रिलेशन पता है कि W बराबर F इंटू एस होता है, यानी कि कार्य बराबर बल गुणे विस्थापन आप जानते हैं, तो बहुत आसानी से इसका मान ज्ञात कर सकते हैं। लेकिन अब क्वेश्चन क्रिएट होता है कि ये क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे क्वेश्चन ये पूछा भी जा चुका है आपके एंट्रेंस एग्जामिनेशन में। तो यहाँ पे एक चीज़ और सीखने को मिलेगी कि बल का जो है वो एमकेएस पद्धति में मात्रक क्या होता है और सीजीएस पद्धति में मात्रक क्या होता है। और सीजीएस पद्धति में बहुत बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि सीजीएस पद्धति में बल का मात्रक क्या होता है। तो जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बनते हैं फोर्स से, कार्य से, यानी कि वर्क और फोर्स से, वो सब हम इसमें डिस्कस करेंगे। देखिए, सबसे पहले ये आप फॉर्मूला याद रख लीजिए कि कार्य बराबर बल गुणे विस्थापन होता है, W बराबर F इंटू एस होता है। इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल्स भी आते हैं। तो क्वेश्चन में 6 न्यूटन बल दे दिया गया है, तो F बराबर 6 है और S बराबर 2 मीटर है, विस्थापन का मान 2 मीटर दिया गया है। तो सिंपली W बराबर F in, F into S से हम कार्य का मान निकाल लेंगे। W बराबर F की जगह पे 6 और S की जगह पे 2, तो 6 दूनी के 12 जूल हमारा कार्य निकल के आ जाएगा। ठीक है, तो आप ये ध्यान रखिए कि जो कार्य है उसका मात्रक एमकेएस पद्धति में न्यूटन मीटर होता है या फिर जूल होता है। एमकेएस पद्धति में बल का मात्रक न्यूटन मीटर, बल का मात्रक, सॉरी, कार्य का मात्रक न्यूटन मीटर होगा और बल का मात्रक क्या होता है, न्यूटन होता है। तो इस स्थिति में आपको ये ध्यान रखना है कि कार्य का मात्रक न्यूटन मीटर हो जाएगा और एक और होता है जूल होता है। लेकिन अगर सीजीएस पद्धति में बात करें तो सीजीएस पद्धति में बल का मात्रक जो होता है वो डाइन सेंटीमीटर होता है या फिर अर्ग होता है। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि आपके एंट्रेंस एग्जामिनेशन में काफ़ी बार पूछा जा चुका है कि एक जूल बराबर कितना अर्ग के बराबर होता है, तो एक जूल बराबर 10 की घात 7 अर्ग के बराबर होता है। ठीक है, तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। एक और चीज़ पूछा जाता है कि एक न्यूटन किस कितने डाइन के बराबर होता है, तो एक न्यूटन बराबर 10 की घात 5 डाइन।
तो ये भी चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे हमारा छः गुणे दो जूल हमारा आंसर निकल के आ जाएगा। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग हम आंसर को टिक करेंगे। तो छः गुणे दो जूल, ये यानी कि बारह जूल हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। तो इस तरीके से ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ऐसे आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ऐसे आपके न्यूमेरिकल्स पूछे जाते हैं। ये भी न्यूमेरिकल पूछा जा चुका है एंड इससे रिलेटेड जो मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताया कि बल कार्य का जो है वो एमकेएस पद्धति में मात्रक न्यूटन मीटर होता है या फिर जूल होता है, और सीजीएस पद्धति में कार्य का मात्रक डाइन सेंटीमीटर या अर्ग होता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इन्हें आप तैयार रख लीजिएगा। प्रीवियस ईयर एग्जामिनेशन में इससे क्वेश्चन बन चुके हैं और एक जूल बराबर दस की घात सात अर्ग होता है। ठीक है, तो आशा करते हैं कि हम अपनी बातों को स्पष्ट रूप से आप तक पहुंचा पाए होंगे और इस वीडियो के माध्यम से बहुत सारी चीज़ें आपको सीखने को मिली होंगी। अगर ऐसे ही आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ऐसी ही वीडियोस देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए। ठीक है, आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए।